जय हिंद। पूरी दुनिया में अभी एक ही खबर सुर्खियों में है। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना अपने पद से इस्तीफा देकर अपने देश को छोड़कर किसी और देश में रवाना हो गई है और ऐसी खबरें चल रही है कि वह भारत आ चुकी है। बांग्लादेश में शेख हसीना का तख्ता पलट हो गया है और बांग्लादेश में मिलिट्री शासन लागू हो गया है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि बांग्लादेश में आखिर कैसे इतने बृहद पैमाने पर दंगे हुए कि वहां के प्रधानमंत्री को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा और देश में कैसे मिलिट्री शासन हो, लागू हुआ। आज के इस वीडियो में संपूर्ण डिटेल में हम लोग जानने वाले हैं साथियों। तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा और हमेशा की तरह बिल्कुल शुरू से शुरू करते हैं। अभी की खबर आपने सुनी होगी कि बांग्लादेश में पिछले तीन चार महीनों से बहुत बृहद पैमाने पे जनवरी से ही जब से बांग्लादेश में लोकसभा चुनाव हुआ है उस समय से दंगे बहुत बृहद पैमाने पे हो रहे हैं। वहां के छात्र सड़कों पर है और प्रोटेस्ट कर रहे हैं। आज की ये तस्वीर देखिए, अभी से कुछ घंटे पहले की तस्वीर है कि बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना रोते हुए अपने ऑफिसर्स के साथ, अपने मंत्रिमंडल के लोगों के साथ देश से फरार होने का, देश से भागने की तैयारी कर रही है। और यहां आप देख पा रहे हैं कि देश के जो आर्मी चीफ है, बांग्लादेश के आर्मी चीफ वाकर उज जामिन, इनकी बागडोर अब बांग्लादेश के ऊपर है। यानी कि बांग्लादेश का सबसे जो ताकतवर व्यक्ति अभी है वो वाकेर उज जामिन ही है। वाकेर उज जामिन बांग्लादेश की पूरी बागडोर संभालते हैं और बांग्लादेश में मिलिट्री शासन लागू कर देते हैं। और यही नहीं, वाकेर उज जामिन बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना से कहते हैं कि आपको मैं 45 मिनट का समय दे रहा हूं, 45 मिनट के अंदर अगर आप देश छोड़ करके चले जाते हैं तो ठीक है, अन्यथा आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, आपको पकड़ लिया जाएगा। और होता ही कुछ ऐसा है, दबाव में आकर के शेख हसीना शेख हसीना अपना इस्तीफा पहले देती है और इस्तीफा देने के बाद एक हेलीकॉप्टर में बैठ करके, देख पा रहे आप, ये एक ओरिजिनल तस्वीर है, हेलीकॉप्टर में बैठ करके भारत आ जाती है। भारत अब शेख हसीना को पनाह देने वाला देश बन गया है, ऐसी खबरें आ रही है। हालांकि ये कितना स्पष्ट है ये तो वक्त ही बताएगा। तो भारत शेख हसीना आ गई है ऐसा कहा जा रहा है। तो अब हम लोग समझते हैं कि आखिर बांग्लादेश में इतना बड़ा तख्ता पलट कैसे हुआ। संपूर्ण दुनिया में, संपूर्ण विश्व में अभी इसी के बारे में चर्चा है कि बांग्लादेश में किस तरीके से मिलिट्री शासन लागू हुआ और अचानक से बांग्लादेश में जो चल सब कुछ कुशल मंगल था, बस एक तरफ विद्रोह हो रहे थे, नॉर्मल प्रोटेस्ट की तरह थे, लेकिन ये प्रोटेस्ट कैसे इतना बड़ा रूप ले लिया कि देश के प्रधानमंत्री को ही अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। आइए शुरू से बिल्कुल कहानी को शुरू करें। इस कहानी की शुरुआत होती है जनवरी 2024 से, जब बांग्लादेश में लोकसभा चुनाव होता है। लोकसभा चुनाव होता है, भरपूर पॉलिटिकल पार्टी अपना प्रचार करती है। शेख हसीना इससे पहले दो बार बांग्लादेश के प्रधानमंत्री रह चुकी है, माफ कीजिएगा तीन बार प्रधानमंत्री रह चुकी थी, और इस इलेक्शन में भी शेख हसीना की विजय होती है, शेख हसीना जीत जाती है और चौथी बार बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेती है। और इस प्रकार से बांग्लादेश में चौथी बार शेख हसीना जो है प्रधानमंत्री बनती है। लेकिन इसी बीच इसके कुछ दिनों के बाद, शेख हसीना के प्रधानमंत्री बनने के कुछ दिनों के बाद यूनाइटेड स्टेट की तरफ से एक स्टेटमेंट जारी होता है और वह कहते हैं कि 100% ये श्योर है कि बांग्लादेश में जो लोकसभा का चुनाव हुआ है वो फेयरफुली नहीं हुआ है। बांग्लादेश के लोकसभा चुनाव में कोई ना कोई गड़बड़ी हुई है, जिस वजह से शेख हसीना जीती है। अपोजिशन को भी एक मौका मिल जाता है बांग्लादेश में, वो भी इस पर टूट पड़ते हैं और लोगों को एकत्र करते हैं, भीड़ करते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं। और प्रोटेस्ट का सिलसिला यहां से शुरू होता है यूनाइटेड स्टेट के एक comment के वजह से। इधर दूसरी तरफ शेख हसीना अपने स्पीचेस में बोलती है, जब लोगों को संबोधित करती है तब ये कहते हैं कि यूनाइटेड स्टेट यानी कि अमेरिका हमारे साथ जो है एक मिलिट्री बेस की डिमांड करता है कि म्यांमार और बांग्लादेश के बीच में जो सीमा है उस सीमा के पास हमें एक छोटा सा एरिया चाहिए जहां पर हम अपना मिलिट्री बेस तैयार कर सके, ताकि यहां पर रह करके चाइना और इंडिया दोनों ही देशों पर निगरानी रखने का काम यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका कर सके। शेख हसीना यही बोलती है और शेख हसीना कहती है कि जब हम उन्हें मिलिट्री बेस देने से मना कर दिए तब उनके पास कुछ बचा नहीं, इसलिए मुझे बदनाम करने के लिए वो ऐसा कह रहे हैं कि लोकसभा चुनाव में मैंने गड़बड़ी की है और लोकसभा चुनाव में हमारी पॉलिटिकल पार्टी ने गलत तरीके से जीत हासिल की है। और एक तरफ ये आग जला ही था और प्रोटेस्ट का सिलसिला शुरू हुआ था विपक्षी पार्टियों के तरफ से, अब उनके लोगों के तरफ से, लेकिन आग में घी डालने का काम बांग्लादेश की एक कोर्ट ने किया, बांग्लादेश की एक हाई कोर्ट ने किया। 5 जून को बांग्लादेश की एक कोर्ट ने यह अनाउंस कर दिया कि 30% रिजर्वेशन, 30% आरक्षण जो बांग्लादेश के फ्रीडम फाइटर थे उन्हें 30% का रिजर्वेशन दिया जाता था, जो 2018 में समाप्त कर दिया गया था। तो इस रिजर्वेशन को वापस से जिंदा करने के बाद, वापस से इस रिजर्वेशन को इंप्लीमेंट करने की बात हाई कोर्ट ने कर दी। जैसे ही ये हाई कोर्ट की तरफ से यह आदेश आता है, हाई कोर्ट की तरफ से यह मसला आता है कि भैया 30% रिजर्वेशन जो है वापस से दिया जाएगा फ्रीडम फाइटर के परिवार वालों को, तभी बांग्लादेश के स्टूडेंट जो है इस प्रोटेस्ट में कूद पड़ते हैं। और आप देख पाएंगे ये ओरिजिनल तस्वीर है कि किस तरीके से बांग्लादेश में स्टूडेंट प्रोटेस्ट कर रहे हैं, किस तरीके से बांग्लादेश में बहुत बड़े पैमाने पे स्टूडेंट प्रोटेस्ट कर रहे हैं शेख हसीना के खिलाफ, क्योंकि वो नहीं चाहते हैं कि ये 30% का जो रिजर्वेशन फ्रीडम फाइटर्स के पोतों को, फ्रीडम फाइटर्स के परिवार वालों को मिलेगा, वो नहीं चाहते हैं कि ये 30% का आरक्षण उन्हें मिले, क्योंकि कहीं ना कहीं इससे उनको तकलीफ होता है। अब जब ये 30% का रिजर्वेशन आता है तो आप लोगों को समझने की आवश्यकता है कि ये 30% का रिजर्वेशन क्या था। तो बिल्कुल हम लोग उसको आप समझते हैं कि ये 30% का रिजर्वेशन क्या था। देखिए बांग्लादेश के बारे में बात करते हैं साथियों, तो 1971 में, 1971 में बांग्लादेश आजाद हुआ था पाकिस्तान से। आपको पता है कि एक पश्चिमी पाकिस्तान था, पूर्वी पाकिस्तान से लड़ करके ये एक अलग देश बना था और भारत ने उनकी सहायता की थी। बांग्लादेश जब आजाद हुआ था तो बांग्लादेश की आजादी का सबसे ज्यादा श्रेय शेख मुजीबुर रहमान को जाता है। और शेख मुजीबुर रहमान जो है ये शेख हसीना के पिता है, है ना, शेख हसीना के पिता है शेख मुजीबुर रहमान, जिन्हें फादर ऑफ बांग्लादेश भी बोला जाता है। लेकिन प्रेजेंट टाइम में आपको जान के आश्चर्य होगा कि शेख मुजीबुर रहमान के पुतलों को अभी तोड़ा जा रहा है, जितने भी इनकी मूर्तियां हैं वो बांग्लादेश में अभी तोड़ा जा रहा है। ऐसा किस लिए वो भी मैं बताऊंगा, हालांकि आप समझ ही गए होंगे। तो ये पिता है शेख हसीना के शेख मुजीबुर रहमान, और बांग्लादेश को आजाद करने में इनकी सबसे अहम भूमिका होती है। जिस प्रकार से हम लोग भारत में महात्मा गांधी को सबसे महान दर्जा देते हैं, बांग्लादेश में सबसे महान दर्जा शेख मुजीबुर रहमान को जाता है। बांग्लादेश जब आजाद हो रहा था तो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था और पहले भी बताया है कि मुक्ति वाहिनी नाम की एक सेना हुआ करती थी, जिसको भारत की सेना ने ही प्रशिक्षित किया था। और मुक्ति वाहिनी की ये जो सेना है यह पाकिस्तानी आर्मी के साथ लड़ी थी, उन्हें प्रशिक्षित किया गया था और बांग्लादेश को आजाद करने में मुक्ति वाहिनी का एक बहुत बड़ा हाथ था। तो ये मुक्ति वाहिनी जो सेना है, जब बांग्लादेश आजाद हो जाता है तब बांग्लादेश गवर्नमेंट की तरफ से एक कोटा दिया जाता है, एक रिजर्वेशन कोटा दिया जाता है इन्हें कि जो इनके परिवार के लोग हैं, इनके आने वाले पीढ़ी है, उन्हें आगे चल करके कभी जितनी भी नौकरियां बांग्लादेश के निकलेंगे उन सभी नौकरियों में 30% का रिजर्वेशन दिया जाएगा, यानी कि 30% कम भी मार्क्स लाएगा तो उन्हें नौकरी हो जाएगा। जैसे भारत में रिजर्वेशन मिलता है ना, तो ये रिजर्वेशन की ही लड़ाई है। और बस इतना समझ लो कि जब जब आरक्षण की लड़ाई हुई है तख्ता का पलट हुआ है, जब जब आरक्षण की लड़ाई हुई है बहुत भयानक स्तर पे हुई है, उसका प्रोटेस्ट ही अलग होता है। मतलब समझो कि मौत के आंकड़ों की गिनती आप भूल जाएंगे, खूनों की नदियां बहने लगती है जब जब आरक्षण की लड़ाई हुई है। इसलिए आरक्षण का मुद्दा एक इतना गंभीर मुद्दा है कि उसके बारे में कोई भी पॉलिटिकल पार्टी बात करने से बचना चाहती है। तो कुछ ऐसा ही था कि 30% का रिजर्वेशन इन्हें मिलता है। और वही 30% का रिजर्वेशन के बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो 2018 में, 2018 की वो तारीख आती है जब ये 30% का रिजर्वेशन इसको कैंसिल कर दिया जाता है, यानी कि बांग्लादेश में ये 30% का रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। इस समय तक अगर बात करें तो बांग्लादेश में कुल मिलाकर के 5 तरह के रिजर्वेशन थे। सबसे पहला तो 10% वुमेन को दिया जाता था, 10% जो है उन लोगों को दिया जाता था जो रूरल एरिया से आते थे, पिछले क्षेत्रों से आते थे। 5% का रिजर्वेशन जो है जो नीची जाति के लोग हुआ करते थे उन्हें दिया जाता था। 1% का जो है आरक्षण फिजिकली डिसेबल्ड लोगों को मिलता था। तो इस प्रकार से आप देख पा रहे हैं कि 26% हो रहा है टोटल और 30% इधर, यानी कि कुल मिलाकर के 56% रिजर्वेशन हो रहा था। लेकिन 2018 में यह रिजर्वेशन सारा कैंसिल होकर के ये 30% का रिजर्वेशन कैंसिल हो गया था, बाकी सभी रिजर्वेशन मिल रहे थे। लेकिन जैसे ही 2024 में, जैसा मैंने आपको बताया कि 5 जून 2024 में बांग्लादेश के एक हाई कोर्ट ने यह आदेश दिया कि इस 30% के रिजर्वेशन को वापस से हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे संपूर्ण बांग्लादेश में जो, और उधर यूनाइटेड स्टेट के स्टेटमेंट के कारण वहां की जो अपोजिशन है वो जो प्रोटेस्ट कर रही थी और स्टूडेंट का प्रोटेस्ट दोनों आपस में मिल गया, और जब आपस में मिल गया तो ये प्रोटेस्ट पॉलिटिकल लोग भी शामिल हो गए स्टूडेंट के प्रोटेस्ट में, और स्टूडेंट की ताकत क्या होती है आप लोगों को भली बात ही पता है। इस तरीके से बांग्लादेश में एक बहुत भयंकर तरीके से एक प्रोटेस्ट होता है, और उस भयानक प्रोटेस्ट में आपको पता है कि बांग्लादेश में डिक्टेटर के रूप में शेख हसीना को डिनोट किया जाता है, जगह जगह इनके पोस्टर्स को फाड़ा जाता है, डिक्टेटर की भूमिका में इन्हें दिखाया जाता है। तो अंततः जब बांग्लादेश में इतने भयानक तरीके से प्रोटेस्ट होता है तो बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट यह निर्धारित करती है, बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट कहती है कि भैया ये जो 30 परसेंट वाला रिजर्वेशन है इसको इंप्लीमेंट देश में नहीं किया जाएगा, 30 परसेंट का रिजर्वेशन गलत है, 30 परसेंट का रिजर्वेशन को हम लोग खत्म करते हैं। अब यहां तक तो बात खत्म होती है कि अब 30 परसेंट का रिजर्वेशन जो मेन मकसद था, जो मेन मसला था जिसकी वजह से प्रोटेस्ट हो रहा था, ये खत्म हो गया था। लेकिन इसके बावजूद बांग्लादेश में प्रोटेस्ट का सिलसिला खत्म ही नहीं हो रहा था। बांग्लादेश में प्रोटेस्ट दिन का दिन बढ़ता चला जा रहा था। शेख हसीना के पुतले जलाए जा रहे थे, इनकी मूर्तियां तोड़ी जा रही थी, इनकी पोस्टर्स फाड़े जा रहे थे और बहुत भयानक स्तर पे बांग्लादेश में प्रोटेस्ट हो रहा था। अब आपके दिमाग में यह चल रहा होगा कि जब थर्टी परसेंट का रिजर्वेशन जब जो मिल रहा था उसको तो खत्म कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तो फिर अब क्यों प्रोटेस्ट हो रहा है? देखिए, प्रोटेस्टर्स का कहना था कि जो इतने दिनों से हम लोग तीन चार महीना प्रोटेस्ट किए, इसमें हमारे जो है हजारों लोगों की जान चले गई, चली गई, हमारे हजारों लोगों की जान चली गई, बहुत सारे लोग हमारे मारे गए, इसलिए शेख हसीना को इस्तीफा देना चाहिए, वो अपने पद से अगर इस्तीफा नहीं देगी तो हम लोग प्रोटेस्ट को जारी रखेंगे। अब समझने वाली बात यहां पर यह है कि शेख हसीना यहां तक कुछ नहीं की है, ध्यान से समझिएगा। हाई कोर्ट का आदेश था कि वो जो कोटा है, रिजर्वेशन है, वो इंप्लीमेंट होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट ने उसे बर्खास्त कर दिया, काम खत्म है। तो यहां से दोनों ही जगह पे एक न्यायिक प्रक्रिया थी जो कोर्ट की तरफ से दिया गया थे, लेकिन टारगेट यहां पर कहा किसे किया गया, शेख हसीना को किया गया। अब बहुत से लोगों का अलग अलग तर्क है। ये जो बांग्लादेशी प्रोटेस्टर है इनका कहना है कि हाई कोर्ट, जैसे हम लोग देखते हैं कि भारत में भी ऐसा चीजें देखने को मिलता है कि आप जो जिनकी सरकार है कुछ क्षेत्रों में हाई कोर्ट के जो जज है या एडवोकेट्स है वो जो है सरकार का समर्थन ज्यादा करती है। तो इन लोगों का कहना है कि वहां के जो हाई कोर्ट है वो मिली हुई है शेख हसीना से, जिस वजह से जो है ये वाला रूल वापस से इंप्लीमेंट किया गया है, क्योंकि जाहिर सा बात है कि पंद्रह बीस सालों से शेख हसीना है तो इनके परिवार के लोगों को यह ज्यादा आरक्षण देना चाहती है, ये प्रोटेस्टर्स का कहना था। जबकि शेख हसीना की तरफ से कहना था कि हम तो बीच में कैसे आगे, हम बीच में आना ही नहीं चाहिए थे, ये कोर्ट का मामला है तो हमको बीच में क्यों घसीट रहे हो। खैर जो भी हो, तो प्रोटेस्टर्स की ही जीत हुई और प्रोटेस्टर बहुत गंभीर तरीके से ये प्रोटेस्ट लगातार जारी करते रहे कि शेख हसीना अगर जब तक इस्तीफा नहीं देती हम लोग प्रोटेस्ट करते रहेंगे। जो बांग्लादेश के पिता थे शेख मुजीबुर रहमान, बांग्लादेश के सबसे बड़े मसीहा, बांग्लादेश को आजाद करने वाले जो व्यक्ति थे शेख मुजीबुर रहमान, शेख हसीना के पिता, इनके पुतलों को देख रहे हैं कि पुतलों के ऊपर चढ़ करके लोग इनके पुतलों को तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं और ये कहीं ना कहीं निंदनीय है। अब जाहिर सा बात है कि अगर मान लो एक एग्जाम्पल देते हैं कि हमारे ही महात्मा गांधी का एक बहुत बड़ा हाथ है देश को आजाद करने में। अब अगर राहुल गांधी कुछ अगर करते हैं, ठीक है, या उनके परिवार के कोई व्यक्ति अगर कर, कुछ करते हैं और महात्मा गांधी के पुतलों को हम लोग तोड़ना स्टार्ट कर दे तो ये कहीं ना कहीं गलत है कि नहीं है? तो इसी तरीके से शेख मुजीबुर रहमान की मूर्तियों को तोड़ना ये बहुत ही ज्यादा निंदनीय काम है। लेकिन चलिए, और इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि शेख मुजीबुर रहमान की मूर्तियों को तोड़ा जा रहा है जहां जहां पर है। और दूसरी तरफ ये विरोध प्रदर्शन आज के बारे में अगर बात करें, इतना भयानक स्तर पे पहुंच गया कि जितने भी प्रोटेस्टर थे वो प्रधानमंत्री आवास में घुस गए। और प्रधानमंत्री आवास के अंदर ये फोटो देखो कि बकरी लेके ये घुस गया प्रधानमंत्री आवास के अंदर, ये मछली लेके घुस गया, ये बतख की एक वहां पर रखी हुई थी, ये सब लेकर के घुस गया। और इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि शेख हसीना के यानी कि देश के प्रधानमंत्री के आवास में घुस गए हैं लोग। और जब देश के प्रधानमंत्री के आवास में लोग घुस गए, आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से ये प्रोटेस्टर्स है, ये प्रधानमंत्री के आवास में कार्यालय सीधा प्रधानमंत्री के घर में घुस गए हैं और वहां पर खुली तरीके से चुनौती कर रहे हैं कि शेख हसीना तुम बाहर निकलो, यानी कि शेख हसीना को मारने के इरादे से ये प्रोटेस्टर्स जो है इनके घर में पहुंचे थे। दूसरी तरफ इतना तो था कि स्थिति अब सरकार के हाथ में थी नहीं, जब प्रधानमंत्री को ही मारने के लिए जनता दौड़ दे तो फिर अब स्थिति देश में कैसे प्रशासन चलेगा और कानून व्यवस्था चलेगी। तो यही होता है कि जब देश में देखा जाता है कि देश अब बहुत बुरे स्थिति से गुजर रहा है, बहुत भयंकर तरीके से प्रोटेस्ट हो रहा है, तो यहाँ के जो आर्मी चीफ है ये सारी कमांड अपने हाथों में लेते हैं। ठीक है, जामीन साहब ये कहते हैं कि देश में अब प्रधानमंत्री या सरकार जो है इस देश को नहीं चला सकते हैं, अब देश में आर्मी रूल लगेगा। ये अन्य देशों, म्यांमार में भी ऐसा ही हुआ, आप देख पा रहे हैं कि बहुत सारे कंट्री में ऐसा देखने को मिलता है। ठीक है, पाकिस्तान भी एक तरीके से आप देखेंगे तो सेना ही वहां पे चलाती है। तो यहाँ पे इन्होंने अनाउंस कर दिया कि सेना ही अब सरकार चलाएगी, आपसे कुछ हो नहीं पा रहा है, देश की जनता अब आपको पसंद नहीं कर रही है, देश की जनता आपको मारने पे तुली है, तो सबसे बढ़िया ये होगा कि आप इस्तीफा दीजिए और आप चले जाइए। और एक हिसाब से ये चैलेंज करते हैं सीधा शेख हसीना को कि 45 मिनट का आपको टाइम दे रहे हैं, 45 मिनट के अंदर अगर आप देश छोड़ करके इस्तीफा दे करके और देश छोड़ करके नहीं अगर भागते हैं तो आपको पकड़ करके हम प्रोटेस्टर्स के हवाले कर देंगे। जाहिर सा बात है, तो वही होता है कि ये इस्तीफा देती है और इस्तीफा देने के बाद ये आप देख पा रहे हैं कि ये हेलीकॉप्टर में बैठ करके ये हमारे देश भारत अभी आ गई। अब जाहिर सा बात है कि भारत जब आ गई है शेख हसीना तो ये कहीं ना कहीं बहुत चिंता की बात है, क्योंकि जो बांग्लादेश के साथ अभी तक हमारा दोस्ती का रिश्ता हुआ करता था वो कहीं दुश्मनी में ना बदल जाए। देखिए, जब शेख हसीना देश छोड़ करके चली जाती है तो आर्मी चीफ, बांग्लादेश के आर्मी चीफ आते हैं, एक पब्लिक मीटिंग रखते हैं, पब्लिक स्पीच रखते हैं और ये कहते हैं कि बांग्लादेश में जो है अराजकता की स्थिति आ चुकी है, केओस आ चुकी है, तो बांग्लादेश में अभी कुछ समय तक मिलिट्री शासन रहेगा और बहुत जल्द से जल्द जो है हम लोग अपनी एक नई गवर्नमेंट बनाने का ऐलान करेंगे। तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि बांग्लादेश का भी सबसे पावरफुल व्यक्ति जिसका सोने पे सुहागा हो गया वो यही बांग्लादेश के आर्मी चीफ है। ये पूरा अभी गदगद है, है ना। अब देखो जी, अभी तक जैसे मैंने आपको बताया कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और शेख हसीना के बड़े या भारत और बांग्लादेश के बारे में बात करते हैं तो बहुत अच्छे संबंध थे, बहुत मित्रतापूर्ण था, अक्सर जो है बड़ी गर्मजोशी के साथ दोनों नेता मिला करते थे और बांग्लादेश के साथ एक मित्रता की स्थिति है। लेकिन बांग्लादेश का अभी सबसे बड़ा जो दुश्मन है बांग्लादेश के लोगों का, वो शेख हसीना है। और शेख हसीना बांग्लादेश छोड़ करके भारत आ गई है, यानी कि फरार होकर के उनको पनाह देने का काम हम भारतवासियों ने किया है, ठीक है, भारत देश ने किया है। तो कहीं ना कहीं अब पहले के जैसी स्थिति बांग्लादेश के साथ भारत की नहीं हो सकती है, मुझे ऐसा अनुमानित लगता है। अब आगे क्या है छोड़िए, वो बात की बात है, लेकिन जाहिर सा बात है कि इसके लिए जो है बांग्लादेश भी अलग अलग समय के साथ आपको पता चलेगा कि किस तरीके के भारत के लिए जो है नफरत भरे शब्द दोहराए जा रहे हैं। लेकिन इससे एक चीज तो बढ़िया हो गया कि जो बांग्लादेशी जो बॉर्डर में हम लोगों ने सिक्योरिटी को इतना ढीला छोड़ा था कि बांग्लादेशी जो है आराम से एकदम कोलकाता jharkhand घूम घाम के, हमारे जामताड़ा में भी घूम घाम के, माफ कीजिएगा हमारे पाकुड़ में भी घूम घाम के लोग जा रहा था, ये चीज अब बंद होगा। ये चीज अब बंद होगा यानी कि बांग्लादेशी जो भारत में अभी तक प्रवेश कर रहे थे, इन लोगों का प्रवेश अब खत्म होगा, क्योंकि जिस प्रकार से पाकिस्तान की तरफ हम लोगों ने सेना को अपनी तैयार करके रखा हुआ है कि एकदम हिलना उन लोगों को मना है, एक इंच उन लोग घुस नहीं सकता है भारत की सरजमी में, वैसा ही ये बांग्लादेशियों का हाल होगा। यानी कि अब जो है बहुत अच्छी स्थिति हो रही है कि बांग्लादेशी जो है भारत आना इनके लिए नामुमकिन सा होने वाला है, क्योंकि अब ये जो बॉर्डर है ये बहुत टाइट होने वाला है। ये तो हंड्रेड परसेंट समझ लीजिए कि अभी तक जो छूट थी दोस्ती के कारण, तो अब हो सकता है कुछ भी हो सकता है कि अपना दुश्मन मांग ले बांग्लादेश अब भारत को, ठीक है, इस तरह की चीजें, नफरत वाली चीजें जो हम लोग देखने को मिल सकता है। लेकिन इतना तो कंफर्म है कि अब जो बॉर्डर है पहले की तरह ढीला नहीं रहेगा, बॉर्डर अब बहुत खतरनाक तरीके से टाइट होने वाला है। अब बांग्लादेश और भारत के रिश्ते कैसे रहेंगे ये तो फिर वक्त ही बताएगा, लेकिन इतना तो है कि इससे एक चीज बहुत बढ़िया होगा कि ये बांग्लादेशियों का प्रवेश अब भारत में आना बिल्कुल नामुमकिन सा होगा। और हम तो यही बोलते हैं कि जितने लोग अभी भारत में हैं इन लोगों को भी जल्दी भगाओ, क्योंकि जाहिर सा बात है कि हमारा देश हमारा अधिकार होना चाहिए, किसी और देश को हम, किसी और देश के लोगों को हम अपना अधिकार क्यों दें, है ना। तो बस यही थी पूरी डिटेल। उम्मीद करते हैं कि आपको सारी बातें डिटेल में समझ में आई होंगी कि ये बांग्लादेश का प्रोटेस्ट क्या था और आपको पूरी कहानी समझ में आई होंगी, किसी भी तरीके का आपका डाउट नहीं हुआ होगा। तो चलिए, तब सब कुछ अगर क्लियर है, कोई अगर आपका डाउट है तो आप comment में भी लिखिएगा। ये वीडियो अगर पसंद आई है तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। तो आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पे खत्म करते हैं और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। तब तक के लिए सभी को जय हिंद।